चेन्नई और कोलकाता के बीच में एक लो स्कोरिंग मैच खेला गया, जिसमें कई सारे भावुक कर देने वाले पल थे, क्योंकि शायद चेपॉक यानी कि चेन्नई के मैदान में ये महेंद्र सिंह धोनी के आखिरी आईपीएल मैच थे। हालांकि महेंद्र सिंह धोनी इस बात को लेकर के डिनाई कर चुके हैं कि ये उनका आखिरी आईपीएल सीजन है, लेकिन फिर भी जो फैंस के मन में शंका है, सवाल है, जिसके तहत ये मानकर अभी तक चला जा रहा है कि हो सकता है कि महेंद्र सिंह धोनी का ये आखिरी मुकाबला हो चेपॉक यानी कि चेन्नई के मैदान में। और कहीं ना कहीं फैंस जो है काफ़ी भावुक हो रहे थे, क्योंकि चेन्नई सुपर किंग इस मुकाबले को हार गई और कहीं ना कहीं इसी के साथ जो चेन्नई सुपर किंग की क्वालिफाइंग की रेस है उसमें भी थोड़ा सा ब्रेक लगा है। और चेन्नई सुपर किंग के बचे हुए एक मुकाबले हैं जो कि दिल्ली के खिलाफ होगा, उसको चेन्नई सुपर किंग को हर हाल में जीतना है। अगर चेन्नई सुपर किंग वो मुकाबला नहीं जीत पाती है तो क्वालिफाई नहीं कर पाएगी और इस सीज़न में बिना क्वालिफाई किए ही उनको अपना सफ़र ख़त्म करना पड़ सकता है। तो फैंस काफ़ी ज़्यादा इमोशनल थे और इमोशनल हो गए। वहाँ पर कमेंट्री कर रहे हैं मैदान पर Sunil Gavaskar, जो कि लेजेंड इंडियन क्रिकेटर है। आप सभी को बता दूं कि जब ये मैच ख़त्म हुआ उसके बाद एक बेहतरीन पिक्चर, एक बेहतरीन दृश्य देखने को मिला, जब Sunil Gavaskar दौड़ करके महेंद्र सिंह धोनी के पास गए और उनसे अपना जो है shirt पर autograph लिया और कहीं ना कहीं वो एक प्राइसलेस मोमेंट थी उस मैच की, उस दिन की। और इसके साथ ही चेन्नई सुपर किंग के जितने भी समर्थक मैदान पर मैच देखने आए थे उन सभी को चेन्नई सुपर किंग ने शुक्रिया अदा किया और अपने चिर परिचित अंदाज में सभी फैंस को जो है शुक्रिया अदा, धन्यवाद किया। साथ ही साथ आप सभी को बता दूं कि ये आखिरी मैच थी चेन्नई सुपर किंग की होम ग्राउंड पर इस सीजन में, तो कहीं ना कहीं चेन्नई सुपर किंग के जो प्लेयर्स थे वो भी थोड़ा सा इमोशनल होते हुए नजर आए। आप सभी को बता दूं कि इस साल चेन्नई सुपर किंग की अगर हम होम ग्राउंड के रिकॉर्ड की बात करें तो उतना बेहतरीन नहीं रहा, क्योंकि कुल सात मुकाबले यहाँ पर खेले गए, जिसमें से चार मुकाबले में जीत मिली तो वहीं तीन मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा। और यही वो वजह है कि अभी तक चेन्नई सुपर किंग क्वालिफायर में अपनी जगह नहीं बना पाई है, क्योंकि होम ग्राउंड पर उनका प्रदर्शन उतना बेहतरीन नहीं रहा। लेकिन जो मैचेस हुए वो लो स्कोरिंग मैच था और सभी लोगों की धड़कनें जो है वो लगातार ऊपर नीचे हो रही थी, क्योंकि मैच में काफ़ी देर तक ये अनुमान लगा पाना मुश्किल था कि आखिरकार ये मैच कौन जीत रहा है। लेकिन कोलकाता ने बेहतरीन बैटिंग का प्रदर्शन करते हुए इस मुकाबले को अपने नाम कर लिया और सारे जितने चेन्नई सुपर किंग के फैंस मैदान में आए थे मैच को देखने, सारे मायूस हो गए। लेकिन उसके बाद जब महेंद्र सिंह धोनी ने अपने चिर परिचित अंदाज में फैंस से मिले, सभी को शुक्रिया अदा कहा, किसी को बैंड तो किसी को गेंदें गिफ्ट की, उसके बाद फैंस के चेहरों पर मुस्कान आई और कहीं ना कहीं थाला का नाम ही काफ़ी है चेन्नई सुपर किंग के फैंस के चेहरे पर मुस्कान लाने के लिए। और ये बेहतरीन सा एक हम कह सकते हैं कि प्राइसलेस मोमेंट जो है चेन्नई सुपर किंग के प्लेयर्स ने साथ साथ जो है स्पेंड किए अपने फैंस के साथ और ये लम्हा खास बन गया और इतिहास के पन्नों में सुर्खियों अक्षर से दर्ज हो गया। तो बेहतरीन मौका था, बेहतरीन ये पल था जिसमें Sunil Gavaskar ने भी इस मौके को खास बनाया और Sunil Gavaskar ने कहा कि ये ऐसा खिलाड़ी है महेंद्र सिंह धोनी जो कि सदियों में एक आते हैं और जिस प्रकार से इन्होंने भारतीय क्रिकेट के लिए इतने सालों में किया है वो किसी से छुपा हुआ नहीं है और इसकी अगर हम बात करें तो शब्दों में बयां कर पाना मुश्किल होगा। तो निश्चित रूप से महेंद्र सिंह धोनी का जो योगदान रहा है क्रिकेट में उसके लिए शब्द कम पड़ जाएंगे बयां करते हुए। तो आप लोग महेंद्र सिंह धोनी को क्या आगे क्रिकेट खेलते हुए देखना चाहते हो चेन्नई सुपर किंग के लिए, तो कमेंट के जरिए ज़रूर अपनी बातें रखिएगा। आप लोगों को क्या लगता है कि चेन्नई सुपर किंग क्वालिफायर में अपनी जगह बना पाएगी या फिर नहीं, फटाफट से कमेंट में ज़रूर लिखें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। फिर मिलेंगे, तब तक बने रहे चैनल के साथ।